हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम Employability Skills के St Year के एमसीक्यूज पढ़ रहे हैं तथा इस सीरीज में यह हमारा सेट नंबर 21 है। मुझे उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको समझ आ रहे होंगे। आज के इस मॉड्यूल में 25 क्वेश्चंस है जो कि आपके CBT एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं, तो कृपया वीडियो को पूरा देखें। मेरे चैनल old_skool में आपका स्वागत है। तो आइए अब बिना देरी किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, An occupation undertaken for a long period and with opportunities for progress is called dash. यानी एक लंबी अवधि के लिए और प्रगति के अवसरों के साथ लिया गया व्यवसाय कहा जाता है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए जॉब यानी नौकरी, ऑप्शन बी करियर यानी करियर, ऑप्शन सी वर्क यानी काम, ऑप्शन डी नन यानी कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी करियर यानी करियर। हमारा अगला क्वेश्चन है, Everything that we do outside work is dash. यानी काम के बाहर हम जो कुछ भी करते हैं वह है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए पर्सनल लाइफ यानी व्यक्तिगत जीवन, ऑप्शन बी प्रोफेशनल लाइफ यानी पेशेवर जीवन, ऑप्शन सी ट्यूशन यानी ट्यूशन, ऑप्शन डी डिसलाइक्स यानी नापसंद। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए पर्सनल लाइफ यानी व्यक्तिगत जीवन। हमारा अगला क्वेश्चन है, balance in dash is important to have a healthy and happy life. यानी स्वस्थ और खुशहाल जीवन के लिए डैश में संतुलन महत्वपूर्ण है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए करियर डिमांड यानी करियर की मांग, ऑप्शन बी जॉब सेटिस्फैक्शन यानी नौकरी की संतुष्टि, ऑप्शन सी वर्क लाइफ यानी कार्यजीवन, ऑप्शन डी सैलरी यानी वेतन। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी वर्क लाइफ यानी कार्यजीवन। हमारा अगला क्वेश्चन है, Sidhu is planning to start his career. He should have dash यानी सिद्धू अपने करियर की शुरुआत करने की योजना बना रहा है। उसके पास उसके लिए डैश होना चाहिए। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए एजुकेशन यानी शिक्षा, ऑप्शन बी करियर प्लान यानी करियर योजना, ऑप्शन सी रिज्यूम यानी biodata, option D all of them यानी ये सभी। इसका सही आंसर है option D all of them यानी ये सभी। हमारा अगला क्वेश्चन है, Sanjay is working as a college principal. He may have multiple dash over the years. यानी संजय एक कॉलेज प्रिंसिपल के रूप में काम कर रहा है। उसके पास इतने वर्षों में कई डैश हो सकते हैं।
इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए टूर्स यानी यात्राएं, ऑप्शन बी इश्यूज यानी मुद्दे, ऑप्शन सी जॉब्स यानी नौकरियां, ऑप्शन डी फील्ड यानी क्षेत्र। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी जॉब्स यानी नौकरियां। हमारा अगला क्वेश्चन है, Activities that one is good at and can do are called dash यानी वे गतिविधियां जिन्हें कोई अच्छा कर सकता है उन्हें कहा जाता है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए एबिलिटीज यानी क्षमताएं, ऑप्शन बी इंटरेस्ट यानी रुचियां, ऑप्शन सी पैशन यानी जुनून, ऑप्शन डी नन यानी कोई नहीं। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए एबिलिटीज यानी क्षमताएं। हमारा अगला क्वेश्चन है, Things that one loves to do are called dash. यानी वह चीजें जो कोई करना पसंद करता है उन्हें कहा जाता है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए एबिलिटीज यानी क्षमताएं, ऑप्शन बी जॉब यानी नौकरी, ऑप्शन सी इंटरेस्ट यानी रुचियां, ऑप्शन डी वर्क यानी काम। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी इंटरेस्ट यानी रुचियां। हमारा अगला क्वेश्चन है, We should choose our career based on our dash. यानी हमें अपना करियर हमारे डैश के आधार पर चुनना चाहिए। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए डिसएडवांटेजेस यानी कमियां, ऑप्शन बी स्ट्रेंथ्स यानी शक्तियां, ऑप्शन सी वीकनेस यानी कमजोरी, ऑप्शन डी वर्क प्लेस यानी कार्यस्थल। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी स्ट्रेंथ्स यानी शक्तियां। हमारा अगला क्वेश्चन है, Nisha loves cooking, but she is good at dancing. Her ability is dash. यानी निशा को खाना बनाना पसंद है लेकिन वह नृत्य में अच्छी है, उसकी क्षमता डैश है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए कुकिंग यानी खाना बनाना, ऑप्शन बी डांसिंग यानी नृत्य करना, ऑप्शन सी पेंटिंग यानी चित्रकारी करना, ऑप्शन डी सिंगिंग यानी गाना गाना। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी डांसिंग यानी नृत्य करना। हमारा अगला क्वेश्चन है, Jack is very good at MS Excel. When he must apply for job based on his dash. यानी जैक एम एस एक्सेल में बहुत अच्छा है। जब उसे नौकरी के लिए आवेदन करना होता है तो उसे अपनी डैश के आधार पर आवेदन करना चाहिए। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए इंटरेस्ट यानी रुचियां, ऑप्शन बी एबिलिटीज यानी क्षमताएं, ऑप्शन सी डिसीजन यानी निर्णय, ऑप्शन डी मूड यानी मूड। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एबिलिटीज यानी क्षमताएं। हमारा अगला क्वेश्चन है, A path is a series of jobs to help you progress towards your goals. यानी एक पथ एक श्रृंखला है जो आपको अपने लक्ष्यों की ओर प्रगति में मदद करती है।
इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए करियर यानी करियर, ऑप्शन बी फुट यानी पैर, ऑप्शन सी अनसेटिस्फाइंग यानी असंतोषजनक, ऑप्शन डी वर्क यानी काम। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए करियर यानी करियर। हमारा अगला क्वेश्चन है,
One must choose the career path based on the changing dash.
यानी किसी को देश के बदलाव आधार पर करियर पथ का चयन करना चाहिए। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए इंटरेस्ट्स यानी रुचियां, ऑप्शन बी एबिलिटीज यानी क्षमताएं, ऑप्शन सी सिटीज यानी शहर, ऑप्शन डी मार्केट डिमांड्स यानी बाजार की मांग। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मार्केट डिमांड्स यानी बाजार की मांग। हमारा अगला क्वेश्चन है,
Creating posters can give a lot of clarity on the career.
यानी पोस्टर बनाना करियर पर बहुत स्पष्टता दे सकता है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए करियर पाथवे यानी करियर मार्ग, ऑप्शन बी एबिलिटी यानी क्षमता, ऑप्शन सी वर्क यानी काम, ऑप्शन डी इंटरेस्ट यानी रुचि। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए करियर पाथवे यानी करियर मार्ग। हमारा अगला क्वेश्चन है,
Suraj has finished his ITI course. He can create a career path that helps him progress towards his dash.
यानी सूरज ने अपना ITI कोर्स पूरा कर लिया है। वह अपने की ओर प्रगति में मदद करने वाला करियर पथ बना सकता है। इसके ऑप्शंस हैं option A cooking and painting यानी खाना बनाना और painting, option B goals and objectives यानी लक्ष्य और उद्देश्य, option C strengths and weakness यानी ताकत और कमजोरी, option D singing and dancing यानी गायन और नृत्य। इसका सही आंसर है option B goals and objectives यानी लक्ष्य और उद्देश्य। हमारा अगला क्वेश्चन है,
Prem has completed his fashion design course. Which of the following he must consider choosing a career path?
यानी प्रेम ने अपना फैशन डिजाइन कोर्स पूरा कर लिया है। निम्नलिखित में से कौन सा करियर पथ चुनते समय उसे विचार करना चाहिए? इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए डिमांड्स यानी मांगे, ऑप्शन बी ट्रेंड्स यानी रुझान, ऑप्शन सी एबिलिटी यानी क्षमता, option D all of them यानी सभी। इसका सही आंसर है option D all of them यानी सभी। हमारा अगला क्वेश्चन है,
A process by which we can understand the changing world of work is dash.
यानी एक प्रक्रिया जिसके द्वारा हम कार्य की बदलती दुनिया को समझ सकते हैं वह है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए एडोब स्कैन यानी Adobe scan, option B market scan यानी बाजार scan, option C career pathways यानी करियर मार्ग, ऑप्शन डी जॉब सर्च यानी नौकरी की खोज। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी मार्केट स्कैन यानी बाजार स्कैन। हमारा अगला क्वेश्चन है,
Which is not a way to collect data about a career.
यानी कैरियर के बारे में डेटा एकत्र करने का तरीका कौन सा नहीं है?
इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए प्लेइंग क्रिकेट यानी क्रिकेट खेलना, ऑप्शन बी मैगजीन्स यानी पत्रिकाएं, option C career guidance agencies यानी कैरियर मार्गदर्शन एजेंसियां, ऑप्शन डी न्यूज़पेपर्स यानी समाचार पत्र। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए प्लेइंग क्रिकेट यानी क्रिकेट खेलना। हमारा अगला क्वेश्चन है,
The source of information for a market scan can be dash.
यानी बाजार स्कैन के लिए जानकारी का स्रोत हो सकता है। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए इंटरनेट यानी internet, option B industry visits यानी उद्योग यात्राएं, ऑप्शन सी अलुमनी यानी पूर्व छात्र, option D all of them यानी ये सभी। इसका सही आंसर है option D all of them यानी ये सभी। हमारा अगला क्वेश्चन है,
Lata is planning to join a beauty salon. But she is not very sure about this profession. What should she do?
यानी लता एक ब्यूटी सैलून में शामिल होने की योजना बना रही है, लेकिन वह इस पेशे के बारे में बहुत निश्चित नहीं है। उसे क्या करना चाहिए? इसके ऑप्शंस हैं option A discuss with professionals यानी पेशेवरों से चर्चा करें, option B discuss with parents यानी माता-पिता से चर्चा करें, option C discuss with classmates यानी सहपाठियों से चर्चा करें, option D discuss with strangers यानी अजनबियों से चर्चा करें। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A discuss with professionals यानी पेशेवरों से चर्चा करें। हमारा अगला क्वेश्चन है,
Raghu's father had a typewriting press shop. Now he is replacing typewriters with dash.
यानी रघु के पिता के पास एक टाइपराइटिंग प्रेस की दुकान थी। अब वह टाइपराइटर को बदल रहे हैं। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए फोन्स यानी फोन, ऑप्शन बी कंप्यूटर यानी कंप्यूटर, ऑप्शन सी टीवी यानी टीवी, ऑप्शन डी रेडियो यानी रेडियो। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कंप्यूटर यानी कंप्यूटर। हमारा अगला क्वेश्चन है,
A dash is something you really want in life. You plan and take the right actions to make it happen.
यानी एक डैश वह चीज है जिसे आप वास्तव में जीवन में चाहते हैं। आप योजना बनाएं और उसे पूरा करने के लिए सही कार्रवाई करें। इसके ऑप्शंस है ऑप्शन ए ड्रीम यानी सपना, ऑप्शन बी डिजायर यानी इच्छा, ऑप्शन सी गोल यानी लक्ष्य, option D none of these यानी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी गोल यानी लक्ष्य।
The goal that someone planned to achieve within a year is called a dash.
यानी वह लक्ष्य जिसे कोई व्यक्ति एक वर्ष के भीतर प्राप्त करने की योजना बनाता है उसे डैश कहा जाता है।
इसके ऑप्शंस हैं option A long term goal यानी दीर्घकालीन लक्ष्य, ऑप्शन बी स्टेप्स यानी कदम, ऑप्शन सी माइलस्टोन यानी मील का पत्थर, ऑप्शन डी डिजायर यानी इच्छा। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी माइलस्टोन यानी मील का पत्थर। हमारा अगला क्वेश्चन है,
Smart stands for dash.
यानी स्मार्ट का मतलब डैश है। इसके ऑप्शंस हैं option A specific, measurable, achievable, relevant and time bound यानी विशिष्ट, मापने योग्य, प्राप्त करने योग्य, प्रासंगिक और समयबद्ध। Option B specific, measurable, archive, relevant and time bound यानी विशिष्ट, मापने योग्य, पुरालेख, प्रासंगिक और समयबद्ध। Option C specific, measurable, achievable, relevant and time यानी विशिष्ट, मापने योग्य, प्राप्त करने योग्य, प्रासंगिक और time. Option D specific, memorable, achievable, relevant and time bound यानी विशिष्ट, यादगार, प्राप्त करने योग्य, प्रासंगिक और समयबद्ध। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A specific, measurable, achievable, relevant and time bound यानी विशिष्ट, मापने योग्य, प्राप्त करने योग्य, प्रासंगिक और समयबद्ध। हमारा अगला क्वेश्चन है,
Nitya aims to achieve a score of 75% in her 10th grade exams by the end of the academic year. This is a dash goal.
यानी नित्या का लक्ष्य शैक्षणिक वर्ष के अंत तक अपनी दसवीं कक्षा की परीक्षा में 75% अंक प्राप्त करना है। यह एक डैश लक्ष्य है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए स्मार्ट यानी बुद्धिमान, ऑप्शन बी स्टार यानी तारा, ऑप्शन सी ग्रेट यानी महान, ऑप्शन डी लाइफटाइम यानी जीवन भर। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए स्मार्ट यानी बुद्धिमान। आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है,
Ramesh wanted to collect 50 stamps in 6 months. So he started by collecting 2 stamps every week. This is a dash goal.
यानी रमेश छह महीने में 50 टिकटें इकट्ठा करना चाहता था, इसलिए उन्होंने हर हफ्ते दो टिकट इकट्ठा करना शुरू किया। यह एक डैश लक्ष्य है। इसके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए शॉर्ट टर्म यानी लघु अवधि, ऑप्शन बी लाइफटाइम यानी जीवन भर, ऑप्शन सी लॉन्ग टर्म यानी दीर्घकालिक, ऑप्शन डी अनरियलिस्टिक यानी अवास्तविक। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए शॉर्ट टर्म यानी लघु अवधि। मुझे उम्मीद है कि आपको यह क्वेश्चन समझ आए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। कृपया चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करना न भूलें।
Thank you all for your love and support.